हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्साच छे सामाजी का ध्यान के अंतरगैत हमारे अतीद विसे का पहला द्याए क्या कब कहां और कैसे हम आपको बताएंगे इस पार्ट की एक जलैक और साती साथ इस पार्ट से सम्बंदित प्रशनों के उत्तर भी तो आईए आप भी हो जाएं तैयार और पढ़ें हमारे साथ सामाजी का ध्यान में हमारे अतीद विसे के अंतरगैत पहला द्याए क्या कब कहां और कैसे तो बच्चो आईए देख लेते हैं एक जला किस पार्ट की इस पार्ट को आप अपनी पाठे पुस्तक से पढ़ना ना भूलें तो देख रहे रहां पर यह है आपका पहला द्याए क्या कब कहां और कैसे यहाँपर बात की जा रही है रसीदा की रसीदा का सवाल है रसीदा बैटी अकबार पढ़ रही थी अच्यानक उसकी निगा एक सुर्की पर पढ़ी 100 साल पहले क्या देखा उसने 100 साल पहले वसोचने लगी कि वहा है He है कोई कैसे जान सकता है कि इतने वरसों पहले क्या हुआ था तो इस पार्ट को आप अच्छे से पढ़ें इसके बाद इसी पार्ट में आपको मिलेगा कैसे पता लगाएं और इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं इसके बाद साथी साथ यहाँ पर आपको मिलेगा लोग कहां रहते थे पहले और इसके बाद यहाँ पर आपके लिए कुछ प्रस्नी भी होंगे साथ साथ जिने आप यहाँ पर देखेंग पाठे पुस्तक से तो इस प्रकार से यह आपका पाठ है मांचित पर सिंदु तता इसकी साइक नदियों का पता लगाने का प्रियास करो और यहाँ पर आगे लिखा है गंगा तता इसकी साइक नदि सोन का पता लगाओ और साथी साथ यहाँ पर आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं देख रहें न आप यहाँ पर यह आपके लिए प्रस्ण आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं तो हम आपको बताएंगे इस प्रस्ण का उत्तर कि लोग यात्राएं क्यों करते हैं और साथी साथ आगे आप इस पार्ट को अच्छे से पढ़ें इस पार्ट में बहुत सारे प्रस्ण आपके लिए पार्ट के अंदर हैं और कुछ यह पार्ट के अंत में आपके लिए प्रस्ण दिये हुए हैं तो उन प्रस्णों के आपको यहाँ पर जवाब हम सब बताने व यहां पर बताएंगे अगला प्रस्ण देख सकते हैं आप यहां पर क्या पुरा तत्व वीदों को बहुदा कपड़ों के आउसेज मिलते होंगे तो यह प्रस्ण आपके लिए इसी प्रकार से अन्य यहां पर प्रस्ण आप देख सकते हैं और इन प्रस्ण का उत्तर आप जा प्रसनों की एक सूची तयार करो, जिनने तुम पुरा तत्वित से पूझना चाहोगी, तो यहाँ पर हम आपको इन सारे प्रसनों के उतर यहाँ पर दिखाने वाले हैं, आप भी हमारे सासी इन प्रसनों के उतर जानें, और उन्हें अपनी नोट बुक में नोट करें, तो य पर हमारे आतीत का पहला दिया है क्या कब कहा और कैसे अब हम आपको बता रहे हैं इस पार से संबंदित प्रस्णों के उत्तर तो यहां पर आप देख रहे हैं यह पार का नम क्या कब कहा और कैसे और यहां पर हम आपको दिखा रहे हैं अब्यास प्रस्ण उत्तर तो यहां प और उतर लिखेंगे आज लोग यात्राएं निम्रे लिकित कारणों से करते हैं और क्या क्या कारण है वो आप देख सकते हैं नमबर एक अपने रिष्टेजारों मित्रों आदि से मिलने के लिए नमबर दो काम के लिए करते हैं लोग यात्राएं एक जगे से दूसरी जगे ल भी यात्राएं करते हैं इसके बाद बच्चों अगला प्रस्ण है यहां पर क्या तुम बता सकती हो कि कठोर सतय पर लेक लिखवाने के क्या लाब थे ऐसा करवाने में क्या क्या कठना यह आती थी और यह मिलेगा आपको प्रस्ण पेज नंबर पांच पर देखे आप अपनी आगे दूसरा पॉइंट लिखेंगे आप हम अभी लेकों के माद्यम से अपने अतीत की जानकारियां प्राप्त करते हैं और तीसरा पॉइंट लिखेंगे कठोर सतय पर लिखना कठिन कार्य था जिसे लिखने में अधिक समय लगता होगा इस प्रकार से आप इस प्रस्ण क का उतर लिख सकते हैं अगला प्रस्ण है बच्चों आपके लिए कहां पर ये प्रस्ण है पेज नंबर 6 पर आप देखें अपने पाठे पुष्टक के पेज नंबर 6 पर देखें और प्रस्ण है क्या पुरा तत्तो वीदों को बहुदा कपड़ों के आउसोस मिलते होंगे यानि कपड़ों के जो अवसेश थे वो मिलते होंगे तो यहां पर उतर लिखेंगे आप पुरा तत्तो वीदों को कपड़ों के बहुत कम अवसेश मिलते होंगे क्योंकि उस समय सूती कपड़े का उप्यों किया जाता था जो समय के साथ साथ सडगल जाते हैं इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं अगला प्रस्ण है बच्चों आपके लिए पेज नमबर आठ पर आप देख रहे हैं आप यह पेज नमबर आठ और यहां पर क्या प्रस्ण है आपके लिए आप देख सकते हैं अंग्रेजी में बीसी देख रहे हैं आप यहां पर इसे पड़े अंग्रेजी में BC, हिंदू में इसा पूर्व का तातपरिया, विफोर क्राइस्ट और इसा पूर्व होता है। तो यहां पर यह प्रस्ण नहीं है, आप इसे केवल समझने के लिए देखें किसका मतलब क्या होता है। अंग्रेजी में BC, जो आप देख रहें नहीं, आप अंग्रेजी में BC का मतलब क्या होता है, विफोर क्राइस्ट और हिंदी में यहां पर देख रहें नाप, EC, E पूर्व है यहां पर लिखा हुआ, यानि कि इसा पूर्व होता है, कभी कभी तुम तितियों से पहले AD, आप के वर्स से है, आप ध्यान दे बचो इस बात को, कभी कभी AD की जगे, CE तथा BC की जगे, BC का प्रियोग होता है, CE अक्सरों का प्रियोग, कॉमन एरा और BC का विफोर कॉमन एरा के लिए होता है, हम इन सब्दों का प्रियोग इसलिए करते हैं, क्योंकि विश्व के अधिकां हुआ था, तो आप ध्यान दे बच्चो, कभी कभी AD के BP, अक्सरों का प्रियोग होता है, जिसका प्रियोग होता है, विफोर प्रजेंट, यानि कि बर्तमान से पहले, तो आप इसको याद रखेंगे, इतनी जो बाते हम नहीं आपर आपको बताई, यह जो है, आपके याद रखने के लिए, आगे, यहाँ पर देखते हम, प्रश्ट संक्या तीन पर दो तितियां है, इनका पता लगाओ, इनके लिए तुम किस अक्षर समो का प्रियोग करोगी, उत्तर में लिखेंगे, यह दो तितियां, देख रहे ना आप यहाँ पर 4700 और 2500 है, इनके लिए 20 अक सहर समो का प्रियोग करेंगे, और इसके बाद आप ध्यान दें, इस प्रकार से अग्याद लिपी को जानने की एक परशिद्ध कहानी उत्तरी अफरीका देश मिश्र से मिलती है, लगवग 5000 वर्श पूर्व यहाँ राजारानी रहते थे, और यहाँ पर आप देखें, आई, एस, देखेंगे ना, आप के, ल, आई, ओ, पी, ए, डी, टी, और आर, ए, इस प्रकार से देखेंगे, आप मिश्र के उत्तरी तट पर रोसेटर नाम का एक कसवा है, यहाँ से एक ऐसा उत्कीरनित पत्थर मिला है, जिस पर एक ही लेक तीन बिन बिन बासाओं तथा लिपियों, यानि कौन सी बासा ये लिपिया हो, यूनानी, मिस्री, लिपि के दो परकारों में हैं, कुछ विद्वान यूनानी बासा पढ़ सकते थे, उन्होंने बताया कि यहाँ राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं, इसे कार्ट यहाँ L अक्सर के लिए सेर और A अक्सर के लिए चिडिया के चित्रे बने हैं, तो आपने देखा यहाँ पर बच्चो, L अक्सर के लिए किसका बना है, सेर का, यहाँ पर देख रहे हैं आप यहाँ पर सेर, और यहाँ पर आगे सेर का चिन आपने देखा, और A अक्सर के ल उन्होंने यहाद जान लिया कि विविन अक्सर किन के लिए प्रियुक्त हुए हैं तो वे आसानी से अन्यावी लेकों को भी पढ़ सके तो यहाँ पर आप इस जानकरी को याद रखें इसके बाद मिसर के रोसेटा नामक कस्वे में मिले पत्र पर लेक कितनी बासाओं तथा लिप्यू में उत्किर्णित हैं उत्तर लिखेंगे मिसर के उत्तर ही तट पर रोसेटा नामक कस्वे में मिले पत्र के लेक तीन बिन बिन बासाओं और लिप्यू में उत्किर्णित किया गया है यानि तीन बिन बिन बासाओं में लिखे गए हैं और सेर का चित्र किस अक्स के लिए प्रियोगत किया गया है आप ध्यान रखें इसके बाद यहां पर प्रस्णें आपके लिए कल्पना करो तुम्हें एक पुरा तत्वित का शाकसाथकार लेना है तो उन पांच प्रस्णों की एक सूची त्यार करो जिने तुम पुरा तत्वित से पूछना चाहोगे तो उत्तर में क्या करेंगे आप प्रस्णों की एक सूची बनाएंगे और क्या क्या पूछना चाहेंगे पहला पुरा तत्वित अतीद में बनी तता प्रियोग में लाई वस्तों का अधियन क्यों करते हैं नमबर एक नमबर दो पुरा तत्वित किसी अस्तान की खुदाई किसाधर पर करते हैं और नमबर तीन क्या खुदाई करते समय किसी प्रकार की साउधानी भी रखी जाती है और नमबर चार खुदाई में मिली चीजों की उम्र का कैसे पता लगाया जाता है नमबर पांच खुदाई में मिली चीजों को कहां और क्यूं रखा जाता है इस प्र के अंत में पूछेगे प्रस्णों के उत्तर और प्रस्ण सबसे पहले आप देखेंगे आओ याद करें और पहला प्रस्ण निम्न लिखित का सुमेल करो तो यहाँ पर जो है प्रस्ण में क्या पूछा है आप देख रहे हैं यहाँ पर नर्मदा घाटी नर्मदा घाटी पहल आपने सुमेल करना है और किस प्रकार से कहेंगे आईए उत्तर देखते हैं यहाँ पर तो नर्मिदा घाटी के साथ क्या होगा सिकार तता संक्रमैन और संग्रहन और मगत के साथ क्या होगा पहला बड़ा राज्या गारोपाडिया आरंबिक किरसी सिंद्ध तता इसकी साइक नदियों में आप लगाएंगे पर्थम नगर को गंगा घाटी में लगवर 25 वर्श पूर्व के नगर तो इस प्रकार से आप इसे सुमेल करेंगे देख लिए न आपने यह आपका प्रस्न और यह उसका उत्तर इसके बाद अगला प्रस्न है बच्चो पांडु लिपियों तथा अभी लेकों में एक परमुक अंतर बताओ तो यहाँ पर जो है आप क्या अंतर बताएंगे आपने पाट पड़ा होगा पांडु लिपियां पराया ताड़ पत्रों तथा बोज पत्रों पर हाथ से लिखी जाती थी जबकि अभी लेकों को पत्थर या धातु जैसी क ठोर सतों पर उतकिन यानि खोट कर लिखा जाता है तो इस परकार से आप उत्तर लिख सकते हैं अगला है यहाँ पर चर्चा करें आप चर्चा करें और तीसरा प्रस्ण है रसीदा के प्रस्ण को फिर से पड़ो इसके क्या उत्तर हो सकते हैं तो आप फिर से पड़ें उसक प्रसवारों, हत्यारों, बरतनों तथा सिक्कों आधी द्वारा भी जानकारी मिलती है। इस प्रिकार से आप इस प्रस्ण का उत्र लिख सकते हैं। अगला प्रसन है बच्चों पुराथत्तोवीदों द्वारा पाई जने वाली सभी वस्तों की एक सूचीआ बनाओ। इन मे पत्थर तता इटों से बनी इमारतों के आवसेज यही तो मिले थे ना और पत्थर से बनी कौन कौन सी हो सकती है इमारते हो सकती है हतियार हो सकते है आवजार और मूर्तियां यह सब पत्थर से बनी हो सकती है इसके बाद बच्चो आगे देखेंगे आप साधरन इस्तिरी तत सादरन स्तरी और पुरुस अपने कारियों को इतना महत्वपूर्ण नहीं मानते होंगे कि उनका विवरन तयार किया जाए नमबर दो यहावी संभव होए कि वो पड़े लिखे ना हो नमबर तीसरा लिख सकते हैं आप यहावी संभव होए कि वो गरीब हो और उतकिर्ण यानि कि खुदा ही कर लिखवाने का काम करवाने का कारिया खर्चिला हो तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं उत्तर में च्छटा प्रस्ण है कम से कम ऐसी बातों का दो बातों का उलेक करो जिन से तुमारे अनुसार राजाओं और किसानों के जीवन में भिनिता का पता चलता है उत्तर में लिखेंगे राजाओं और किसानों के जीवन में क्या अंतर हो सकता था पहला लिखेंगे राजाओं का जीवन बैवाओ और एस्वरे से परिपूर्ण होता था जबकि किसानों का जीवन कश्टों से भरा होता था नमबर दो राजा अपनी बिज़यों का लेखा जोका रखते थे जबकि किसान अपने कारियों का लेखा जोका नहीं रखते थे आओ करके देखें आगे यहां पर आओ करके देखें उत्तर आपका यहां तक है यह आप ध्यान दे इसके वाद यह अगला है आओ करके देखें य चाहिए सिल्पकार उतर में लिखेंगे आप यहाँ पर जो है पहले यहाँ पर देखेंगे आप प्रस्ण में कह इस्तरी और खै पुरुज और गह इस्तरी और पुरुज दोनों होते हैं तो यह है आपका प्रस्ण और उतर में लिखेंगे आप इसे देखेंगे आप ध्यान स सिल्प, मूर्ति सिल्प, काश्ट सिल्प और चर्म सिल्प लिखेंगे यहां पर लिखेंगे आप यहां पर इस्तरी की जगह पर खाली चोड़ेंगे और यहां पर पुरुस वाले में आप लिखेंगे पुरुस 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 और यहां पर इस्तरी पुरुष दोनू इस्तरी पुरुष दोनू तो आप क्या समझे बच्चो इसमें इस्तरी पुरुष दोनू काम करते हैं बवन सिल्फ में केवल पुरुष करते हैं मूर्ति सिल्फ में इस्तरी पुरुष दोनू कास्ट सिल्फ में केवल पुरुष और चर् लिखित बिसेयों पर लिखी जाती थी और क्या क्या बिसे थे नमबर एक धार्मिक मानेताओं और ब्यवारों पर आधारित नमबर दो राजाओं के जीवन पर आधारित नमबर तीन और सदियों और बिग्यान पर आधारित नमबर चार महाकाब्यकविताएं और नाटकों पर आधार तुस्तके जो है लिखी जाती थी तो बच्चो इसी के साथ इस पार्ट से सम्मादित प्रस्णों के उत्तर आपके समापत होते हैं आप अगला पार्ट और उसके प्रस्णों तर देखना ना भूलें और लगातार इसी प्रकार जुड़े रहें हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पसंद आया आपको तो लाइक और सेर करना न भूलें और ध्यान दें कि हम आज बढ़ रहे थे कक्साचे है हमारे अतित का पहला द्याए क्या कब कहां और कैसे आप इन प्रशनों के उत्तर अपनी नोट बूक में नोट करेंगे और इन्हें अच्छे से याद भी करेंगे ताकि आपको परिक्षा के समय कोई दिकत या परिशानी का सामना ना करना पड़े तो आज के लिए इतना कापी है आपका दिन सुभ हो